आज हम आपको अलग अलग सेक्टर्स का आउटलुक बताएंगे। आज हमारे फोकस पर ऑफ कोर्स रिटेल सेक्टर है। सेक्टर पर चर्चा के लिए हमारे साथ जल्दी जुड़ेंगी डीएलएफ रिटेल की ईडी पुष्पा बेक्टर। उनसे ऑफ कोर्स सेक्टर के आगे के ट्रेंड्स, फेस्टिव सीजन में क्या उम्मीद रख सकते हैं, ये जानने की कोशिश करेंगे और रिटेल सेक्टर पर ओवरऑल बातचीत करेंगे। लेकिन हम पहले जान लेते हैं इस वक्त, क्योंकि त्योहारी सीजन इस बार खास है, कोविड के बाद ये पहली बार है कि लोग खुलकर शॉपिंग के लिए मॉल्स जा पा रहे हैं। आज डीएलएफ रिटेल्स के मैनेजमेंट के साथ बातचीत करने से पहले आप चलते हैं सीधे, हमारे साथ नूपुर जुड़ रही हैं जो इस सेक्टर को बहुत क्लोजली ट्रैक करती हैं और बताएंगी कि इस बार जो ट्रेंड्स दिख रहे हैं वो कैसे हैं सेक्टर के लिए। गंगो अप्रोच से देखें लोग वा, वाकई रिटेल में हम ग्रोथ एक्सपेक्ट कर सकते हैं नूपुर?
बिल्कुल, दो साल बाद पहली बार जो फेस्टिव सीजन है वो काफी हैपनिंग होने वाला है, क्योंकि दो साल का जो लॉकडाउन था वो अब खत्म होगा और पहला सीजन है लॉकडाउन के खत्म होने के बाद। और ऑलरेडी जो गणेश चतुर्थी से जो स्टार्ट हुई थी वहां पे काफी इंटरेस्टिंग डेटा सामने आया था। Across the segment, across categories काफी स्ट्रॉन्ग सेल्स आती दिखी। अगर ऑनलाइन सेल्स की भी बात करें, जो अभी ऑनलाइन डिस्काउंट शुरू है ऑनलाइन वेबसाइट पे, चैनल पे, वहां पे भी काफी स्ट्रॉन्ग डेटा आते दिखा है। अगर हम शॉपिंग लिस्ट की बात करें तो अगर कैटेगरी वाइज देखें तो सबसे ज्यादा जो खरीदारी देखी जा रही है फिलहाल वो ज्वेलरी हो गए, क्लोथिंग्स हो गए, फुटवेयर, स्मार्टफोन्स, इलेक्ट्रॉनिक, अक्रॉस सारी कैटेगरीज अगर हम देखें तो काफी स्ट्रॉन्ग बाइंग आती दिख रही है। डिमांड की बात करें तो डिमांड काफी मजबूत है, रॉबस्ट है across cities, non metro cities. Rural demand भी अभी पिकअप में, रिकवरी मोड में है, तो वहां से भी काफी बढ़िया आती दिख रही है। फुटफॉल्स अगर हम देखें रिटेल्स में, मॉल्स में, तो वहां भी पिकअप आते दिखा है। फिलहाल जो ऑक्यूपेंसी लेवल्स है रिपोर्ट्स के हिसाब से मॉल्स में वो 95% के आसपास आते दिख रहे हैं। जो कैटेगरीज है जो हमने देखा, जो बात करी थी, उसमें अगर हम देखें तो पर्सनल केयर के जो प्रोडक्ट्स है वहां पे 70% की ग्रोथ इस बार आती दिखी है और जो इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स है वो 50% की ज्यादा सेल्स इस बार देख रहे हैं। Laptops, audios, clothing, fashion industry in fact 7 से 10% की ज्यादा ग्रोथ इस बार आते देख रहे हैं। होम डेकोर हो गए, गिफ्टिंग प्रोडक्ट्स हो गए, ज्वेलरी, फर्नीचर, सारी की सारी कैटेगरीज में बहुत अच्छी डिमांड इस बार आपको दिख रही है।
ओके, तो बढ़िया फेस्टिव सीजन जाने की तैयारी में जिस तरह से लग रहा है रिटेल स्पेस अच्छा यहाँ पर परफॉर्म करते हुए दिख रहा है, जैसा नूपुर बता रही है। ट्रेंड्स तो यही लग रहे हैं, तो 15 से 20 परसेंट ऊपर ये ग्रोथ ओवरऑल एंटिसिपेट कर सकते हैं सेक्टर में इस बार ओवर लास्ट ईयर।
बिल्कुल, ऑनलाइन सेल्स हो या ऑफलाइन सेल्स हो, प्री कोविड से भी अगर हम कंपेयर करेंगे तो काफी अच्छा मोमेंटम है। एक्सपेक्टेशन है कि ये जो एक महीना है फेस्टिव सीजन का, यहाँ पे आपको 15 से 20% की ग्रोथ आती दिखेगी। इनफैक्ट जो सेल्स चालू है ऑनलाइन वहां पे तो ऑलरेडी 28% की ग्रोथ हमने लास्ट दो दिन में देखी है, अगर पिछले साल से हम कंपेयर करें तो।
ओके, तो शाद के बाद अब जो फेस्टिव सीजन नवरात्रि का समय है, इसमें हम अच्छी ग्रोथ एक्सपेक्ट करें। शुक्रिया नूपुर, हमें एक पर्सपेक्टिव देने के लिए, एक ओवरऑल you know किस तरह का ट्रेंड जाएगा इस बार सेक्टर में वो बताने।